Bollywood का हाल इस समय कुछ खास नहीं चल रहा है। हाल ही में ब्रह्मास्त्रा ने तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया Bollywood में। सुपर हिट का टैग ब्रह्मास्त्रा को ऑलरेडी मिल चुका है और वर्ल्ड वाइड इस मूवी ने बहुत ही ज़्यादा अच्छी कमाई की। लेकिन दूसरी तरफ देखा जाए तो बाकी सभी फिल्में कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं कर पा रही हैं। हाल फिलहाल में विक्रम वेधा रिलीज हुई, जिससे हमें एक्सपेक्टेशन तो काफ़ी ज़्यादा थी, लेकिन कमाई उतनी अच्छी नहीं आई, परफॉर्मेंस उतनी अच्छी नहीं आई। उससे पहले भी लाल सिंह चड्ढा, पृथ्वीराज, बच्चन पांडे जैसी बड़ी मूवी फ्लॉप हो चुकी है। लेकिन अब हमें सलमान खान एक के बाद एक बड़ी मूवीज़ लाते हुए दिखाई देने वाले हैं और बॉक्स ऑफिस के कई सारे रिकॉर्ड तोड़ने वाले हैं। सलमान खान की बहुत सारी मूवीज़ अब आने वाली हैं, लेकिन इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सलमान खान के अपकमिंग मूवीज़ के बारे में जो कि हमें साल 2023 में रिलीज होते हुए दिखाई देने वाली हैं। जी हाँ दोस्तों, साल 2023 तक की बात करेंगे कि साल 2023 में हमें सलमान खान की कौन-कौन सी मूवीज़ कब रिलीज़ होते हुए दिखाई देंगी, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। Bollywood के फ़ैन होने के नाते, सल्लू भाई के फ़ैन होने के नाते, किसी भी Bollywood एक्टर के फ़ैन होने के नाते इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपको Bollywood से जुड़ी हर खबर अपने चैनल पे देते रहेंगे। तो दोस्तों, सलमान खान की 2023 में आने वाली अपकमिंग मूवीज़ के बारे में बात करें तो पहली जो मूवी है वो है किसी की kisi ka bhai kisi ki jaan। Kisi ka bhai kisi ki jaan होगी तो इसी साल रिलीज़, लेकिन ये न्यू ईयर के मौके पे होने वाली है, तो हम इसे 2023 की मूवी भी कह सकते हैं। एंड में ये रिलीज होगी 30 दिसंबर को, तो हम इसे 2023 की मूवी ही मान के चलते हैं। और इसी वजह से इस लिस्ट में हमने पहले नंबर पे kisi ka bhai kisi ki jaan मूवी को रखा है, जिसका पूरा कलेक्शन 2023 में ही आएगी और न्यू ईयर के मौके पे ये मूवी रिलीज़ भी होगी। उसके बाद अगली जो मूवी होगी सलमान खान की वो होगी Pathan मूवी। Pathan मूवी जो कि शाहरुख खान की है, लीड रोल में हमें शाहरुख खान दिखाई देंगे, लेकिन सलमान खान का इसमें कैमियो है। टाइगर, टाइगर मूवी के रोल में हमें सलमान खान इस मूवी में दिखाई देंगे। 15 मिनट के आसपास तक का सलमान खान का कैमियो है Pathan मूवी में। इसी वजह से ये सलमान खान की कैमियो मूवी होने वाली है। और सलमान खान की ये मूवी जो कि शाहरुख खान की मूवी है, लेकिन सलमान की ये कैमियो मूवी है जो कि 25 जनवरी को रिलीज हो जाएगी। यशराज फिल्म इस मूवी के प्रोड्यूसर है, जैसा कि आप लोगों को पता ही है। अगले नंबर पे जो मूवी है सलमान खान की वो है Tiger 3। जी हाँ दोस्तों, Tiger 3 मूवी अगली मूवी होने वाली है सलमान खान की, जो कि एक बड़ी मूवी है। हाई बजट पे ये मूवी बनाई जाएगी। Tiger 3 के परफॉर्मेंस की बात करें तो अगर इसका कंटेंट क्लिक कर गया तो बॉक्स ऑफिस के सारे रिकॉर्ड ये मूवी तोड़ देगी। ये मूवी रिलीज होगी 21 अप्रैल को, यानी कि ईद के मौके पे। ईद के मौके पे सलमान खान वापस आएंगे अपनी ईदी लेने। तो इस मूवी का इंतज़ार तो सलमान खान के फैंस बहुत ही बेसब्री से कर रहे हैं। और इसके बाद अगली जो मूवी होने वाली है सलमान खान की, उसके ऊपर कोई भी क्लैरिफिकेशन नहीं है, लेकिन हम यहाँ पे मान के चलते हैं कि शायद नो एंट्री टू हो जाती। लेकिन अब जो निकल के अपडेट आ रहा है वो ये है कि सलमान खान अली अब्बास जफ़र के साथ हमें कोई मूवी लाते हुए दिखाई देंगे जो कि एक्शन मूवी होगी। बड़े स्केल पे ये मूवी बनाई जाएगी और ये शायद किसी हॉलीवुड मूवी की रीमेक मूवी हो सकती है। ट्रांसपोर्टर मूवी का नाम है जिसका रीमेक सलमान खान शायद लाने वाले हैं। ये मूवी कब रिलीज़ होगी इसके ऊपर तो कोई कोई भी फाइनल डेट नहीं है, लेकिन एक्सपेक्ट एक्सपेक्ट कर रहे हैं हम लोग कि शायद 2023 में ही रिलीज़ हो जाए। तो सलमान खान की तीन मूवी 2023 में आ जाएंगी। अगर 2023 में नहीं रिलीज़ होती है तो ये हमें ईद के मौके पे 2024 में रिलीज़ होते हुए दिखाई दे सकती है और नो एंट्री टू को अभी होल्ड पे रख दिया गया है। तो आप अब आप मुझे comment करके बताएं कि सलमान खान की अगली कौन सी मूवी का इंतज़ार आप बेसब्री से कर रहे हैं। अभी comment करके बताएं। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और चैनल पे विजिट कर लीजिएगा। हमारे चैनल पे आपको और भी वीडियोस देखने को मिल जाएंगी।